हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, मैं आज आपको imo app की बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताऊंगा। फ्रेंड्स, अगर आप एक imo app के यूज़र हैं, अगर आप imo app चलाते हैं तो फ्रेंड्स इन सेटिंग का होना आपकी imo app के अंदर क्यों ज़रूरी है और इससे आपको क्या-क्या फ़ायदे पहुंच सकता है, मैं सारी बात आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, चलते हैं सीधे इस वीडियो को आगे की ओर ले जाते हुए। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपनी imo app को ओपन कर लेना होगा। तो चलिए यहाँ पर हम अपनी imo app को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा imo app ओपन हो चुका है। सबसे पहले आपको यहाँ पे मेरा नाम दिख रहा होगा एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मेरा फ़ोन नंबर दिख रहा होगा एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपली फ्रेंड्स आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे प्राइवेसी का ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपली फ्रेंड्स आपको यहाँ पे प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपको पहली बात बता दूं, अगर आपको imo app के अंदर कोई भी कॉल कर देता है, कोई भी अनजान व्यक्ति आपको कॉल करके परेशान करता है, तो फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन को किस तरीके से बंद कर सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आपके लिए एक ऐसा तरीका लेके आया हूँ जिसकी सहायता से फ्रेंड्स आप अपने मन से जो भी व्यक्ति को आप फ़ोन करने की इजाज़त दोगे वही व्यक्ति आपको फ़ोन कर सकता है, अन्यथा फ्रेंड्स कोई भी अनजान व्यक्ति आपको कॉल नहीं कर सकता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको हु कॉल मी का ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपली फ्रेंड्स आपको हु कैन कॉल मी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। फ्रेंड्स आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको एवरी वन पे टिक मिलेगा, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे एवरी वन पे टिक अगर किया हुआ है तो फ्रेंड्स imo app के अंदर कोई भी व्यक्ति आपको यहाँ पे कॉल कर सकता है और कोई भी व्यक्ति आपको यहाँ पे कॉल करके परेशान कर सकता है। तो फ्रेंड्स अगर आप इसे बंद करना चाहते हो, यानी कि फ्रेंड्स अगर आप ये चाहते हो कि कोई भी व्यक्ति, अनजान व्यक्ति आपको imo app के imo app के अंदर आपको कॉल ना करे, वो फ़ोन करके आपको परेशान ना करे, तो यहाँ पे सिंपली फ्रेंड्स आपको माई कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपली आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको वही व्यक्ति कॉल कर सकता है जो नंबर आपके कॉन्टैक्ट्स में सेव है, जो नंबर आपके फ़ोन में सेव है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स ये तो हमारा होगा फर्स्ट प्राइवेसी सेटिंग के बारे में। फ्रेंड्स अगर ये आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एंड फ्रेंड्स हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स चलते हैं यहाँ पे हम दूसरे सेटिंग के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरा दूसरा सेटिंग ये है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको रीड रिसिप्ट्स का ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसे कि फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपको एरो ला के बता पा रहा हूँ। तो सिंपली फ्रेंड्स आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। फ्रेंड्स अगर आपको imo app के अंदर कोई व्यक्ति आपको मैसेज करता है, अगर आप उस मैसेज को देखते हो तो जो मैसेज सेंड करता है वो उसे पता चल जाता है कि आपने उसका मैसेज देख लिया। फ्रेंड्स यदि आप ये चाहते हो कि अगर आप अगला का मैसेज देख भी लो और अगला को पता भी ना चले कि आपने उनका मैसेज चेक कर लिया, तो फ्रेंड्स जी हाँ, आज मैं आपके लिए ऐसा तरीका लेके आया हूँ।
जिसकी सहायता से फ्रेंड्स आप किसी के मैसेज को पढ़ भी लोगे और दूसरों को ये भी पता नहीं चलेगा कि आपने उसका मैसेज पढ़ लिया। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे आपको एवरी वन पे टिक मारा हुआ है, लगा हुआ है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एवरी वन वाले ऑप्शन पे नहीं, यहाँ पे आपको नो बडी वाले ऑप्शन पे कर देना, ठीक है। अगर आप यहाँ पे नो बडी वाले ऑप्शन पे कर दोगे, अगर आप किसी का मैसेज भी देख लोगे तो उसे ये पता नहीं चलेगा कि आपने उसका मैसेज को चेक कर लिया, ठीक है। यानी कि फ्रेंड्स उसके यहाँ डबल टिक वाला ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया हमारा सेकेंड प्राइवेसी वाला सेटिंग, ठीक।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा तीसरा प्राइवेसी सेटिंग है लास्ट सीन का। तो सिंपली फ्रेंड्स हम यहाँ पे लास्ट सीन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ लास्ट सीन से क्या पता चल जाता है। जैसे कि फ्रेंड्स आप जब imo app के अंदर ऑफलाइन जाते हो तो अगला फ्रेंड को आपका ये पता चल जाता है कि आपने इतना टाइम को ऑफलाइन हुआ एंड इतना टाइम को आप ऑनलाइन आए थे, ठीक है। अगर आप ये शो नहीं करना चाहते हो जब आप ऑफलाइन जाते हो या फिर जब आप ऑनलाइन आते हो, अगर वो टाइम आप किसी को शो नहीं करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे नोबडी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। आप जैसे ही नोबडी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, जब आप ऑनलाइन आओगे या फिर जब आप ऑफलाइन चल जाओगे तो वो टाइम आपको किसी को शो नहीं होने देगा कि आपने इतना टाइम को ऑनलाइन आके ऑफलाइन चल गया था। तो फ्रेंड्स ये रहा आज की imo app की कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राइवेसी सेटिंग के बारे में। अगर आपको इन सेटिंग के बारे में पहले ही पता था तो प्लीज़ इस वीडियो को कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एंड इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको यहाँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ रहेगा, हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू वेरी मच।